Okay, let's start without wasting time. Market में अगेन एक ख़राब सेशन देखने को मिला, बट बहुत बड़ा गैप डाउन खुला। देखो हमेशा एक चीज़ याद रखना, जब भी बहुत बड़ा गैप डाउन या बहुत बड़ा गैप अप खुलता है ना, तो जनरली बहुत बड़ा गैप अप सेलिंग में कन्वर्ट हो जाता है और जनरली बहुत बड़ा गैप डाउन बाइंग में कन्वर्ट हो जाता है। इससे पहले भी हम लोगों ने देखा है ये चीज़। अगर मैं बात करता हूँ आपकी बैंक Nifty की, ठीक है, बैंक Nifty आपका अगेन अभी यहाँ पे आप देख रहे हो मैं दो चार्ट्स कर दिए हैं, ठीक है। राइट साइड में आपका Nifty है, लेफ्ट साइड में अपना बैंक Nifty है। और आ, मेरे को बताना कि सिंगल सिंगल चार्ट देखना है, डबल डबल देखना है। स्क्रीन मैंने वाइट इसलिए कर दी ताकि आपको थोड़ा सा विजिबल ज़्यादा हो। आते हैं वापस एनालिसिस पे और देखते हैं मंडे को अपन लोग क्या प्लान कर सकते हैं। एक तो सबसे पहली चीज़ क्या है, टोटली इंट्राडे बेसिस है कि इंट्राडे में क्या होने वाला है, एक चीज़। दूसरा क्या है, अपने को ये देखना है कि क्या आने वाले टाइम में ये जो यहाँ से गिरा है कंटिन्यू गिरेगा या नहीं गिरेगा, वो देखने वाली बात है, ठीक। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ तो आपको क्या दिख रहा है। अच्छा, बैंक Nifty क्यों गिर रही है इतना? वही आरबीआई वाला डिसीजन था। आज की ना क्लोजिंग खराब कर दी बैंक Nifty ने। अगर क्लोजिंग बिल्कुल डे लो पे ना करती जाके और क्लोजिंग आपको समवेयर अराउंड थोड़ा ऊपर पे ले जाके कर देती तो दिक्कत नहीं आती। 43,600 आपको टेलीग्राम मैंने फ्री वाले में भी मेंशन किया हुआ था ये चीज़, ठीक है। दोनों ही चीज़ों में आपने देखोगे 43,600 से आपका मार्केट खुला और वहाँ पे सपोर्ट एरिया में मैंने मना किया था कि यहाँ पे अपने को आ, सेल नहीं करना होगा, ऑब्वियसली सपोर्ट एरिया होता है वो, है ना। Nifty में अगर आप देखोगे तो दो कंटिन्यूस डेज से आपकी क्या बन रही है, ग्रीन कैंडल बन रही है। अच्छा एक चीज़ और आपने नोटिस करी, फिन Nifty आ गई 19,550 के आसपास और Nifty आ गई 19,731। ये कभी 600 पॉइंट के PREMIUM पर, मतलब 600 पॉइंट एक्स्ट्रा चलती थी, आज ये 250 पॉइंट नीचे हो गई। इसका मतलब क्या है, कितना फाइनेंशियल सेक्टर में दिक्कत है, पेन है, ये दिख रहा है। दूसरी चीज़ क्या है, यहाँ अगर आप देखोगे तो कैंडल दोनों ग्रीन है और इस दौरान ये दोनों ही बैंक Nifty ने प्रेशर दिख रहा है, दोनों साइड में दिख रहा है। अभी ग्रीन क्यों है? ऑब्वियसली IT और रिलायंस की वजह से, वरना IT और रिलायंस अगर आपका ख़राब करते बैंक Nifty की तरह तो मार्केट कोलैप्स कर जाती, बट वैसा नहीं हुआ, मार्केट आपकी बची हुई है। मैंने फिर बताया था कि क्लोजिंग अपनी जो है वो ख़राब एरिया में है। एनीवेज आते हैं, अगर आप देखोगे तो अभी थोड़ा सा पेन बाकी है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे 19841 यही आपका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है। अभी क्या हो रहा है, ये एरिया में आपकी सेलिंग आ रही है। अभी हम लोग छोटे टाइम फ्रेम पे भी चल के देखेंगे, ठीक है। पहले यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ, ये एरिया से सेलिंग आ रही है, करेक्ट, ओके, ठीक। 15 मिनट्स पे आते हैं। अच्छा इसमें क्या, इसमें दिख रहा है, इसमें तो ग्रेविटी का काम कर रही है अपना, ठीक है। ऊपर से नेगेटिव होते हैं, गैप डाउन खुला, उसके बाद ट्रेड मिलना ऑब्वियस सी बात है। यहाँ पे हम लोगों ने गैप डाउन खुलने के बाद स्ट्रैंगल शॉर्ट किया था, उसमें भी कोई खास बेनिफिट नहीं मिला, कॉस्ट टू कॉस्ट ऑलमोस्ट निकल गए थे, ठीक है। क्योंकि बहुत बड़े गैप अप बहुत बड़े गैप डाउन के बाद ट्रेड इंट्राडे वालों के लिए अपॉर्चुनिटी खत्म हो जाती है। अभी आप बैंक Nifty में क्या चीज़ देख रहे हो, एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल देख रहे हो, अगर ये टूटा तो फिर अगेन आपको एक सेलिंग दिखेगी। कौन सा लेवल आ रहा है? फोर्टी थ्री थाउजेंड, यही जो इसके लोज है, दिख रहे हैं सिक्स हंड्रेड फाइव हंड्रेड के आसपास का एरिया, ठीक। तो यहाँ पे आप देखो इस कैंडल पे भी इसने क्या किया है, इस पर्टिकुलर कैंडल का लो यही है, इसका भी लो यही है, इसका तकरीबन यहाँ से है, ये तो खैर ऊपर मारा है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस एरिया में सप्लायर्स का एरिया था, ठीक है। इसीलिए हमेशा याद रखना, सॉरी सप्लायर्स नहीं बायर्स का एरिया था, इसीलिए हमेशा याद रखना बायर्स के एरिया में आके आपने फ्रेश शॉर्ट्स नहीं करने होते। जब भी बायर्स के एरिया से नीचे निकल जाएगा तो आपने शॉर्ट का देखना है, तैंतालीस forty three five hundred, forty three five eighty three इस जोन के नीचे कहाँ तक है, जहाँ से ब्रेकआउट आया था, दिख रहा है ये, ये क्या पॉइंट है, इस कैंडल का लो, ये देखोगे आप इस कैंडल का लो पॉइंट ये है forty three thousand. Next important level mark कर लेना थ्री फिफ्टी, ठीक है। ये लेवल आपका है, अगर ये ये लेवल को डिफेंड कर पाता है नहीं कर पाता, because selling जब भी, भी आती है तो बहुत तेज़ी से आती है ना, अगर इसको डिफेंड नहीं कर पाएगा तो फिर तो दिक्कत वाली बात है, फिर कहाँ तक जाएगी, forty three thousand round level ही दिख रहा है फिर सीधा, ठीक है। ये कैंडल का हाई ये है, इस कैंडल के दिन ओपन यहाँ पे हुई थी, ठीक है, और इस कैंडल का हाई प्राइस तकरीबन ये है और इस कैंडल का लो प्राइस यही है। लाइव ट्रेडिंग को जिस जिसको भी आना है आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है। जो नंबर आपका व्हाट्सएप पे इधर मेंशन होगा, ठीक है, वो यहाँ पे नंबर आ रहा होगा, उस नंबर पे आप जाके क्या करना, व्हाट्सएप कर देना I want live trading. When support breaks it becomes resistance and when resistance break it becomes support. अब आप ध्यान समझो, लाइव ट्रेड के लिए मैं क्या बता रहा था, यही सेम जगह पे हम लोगों ने शॉर्ट का बैंक Nifty में ट्रेड लिया था लाइव के अंदर। कहाँ पे लिया था, इस जगह पे, इस वाली कैंडल पे, ठीक है। क्यों लिया था शॉर्ट का ट्रेड, because यहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लिया, ऊपर आने के बाद वापस नीचे आया, उसके बाद यहीं पे आके ये रेजिस्टेंस ले लिया, ठीक। तो सेम चीज़ आप वनडे के चार्ट, मैं वनडे के चार्ट इतनी देर क्यों दिखा रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको मेजर प्राइस एक्शन पता चले कि क्या चीज़ है, ठीक है। वही सेम चीज़ है, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस हुआ करती थी पहले, ये वाला एरिया, अब ये सपोर्ट का है, इसलिए फोर्टी थ्री थ्री फिफ्टी में जो आपको बताना चाह रहा हूँ वो है, ठीक है। अब आते हैं वापस से, आपका सिंगल चार्ट ही कर दे रहा हूँ ताकि थोड़ा सा क्लैरिटी से दिखेगा, ठीक है। फिफ्टीन मिनट्स पे आता हूँ, ठीक, ये आ गया। अब यहाँ पे आप देखोगे हमें ये तो खैर अपना इसमें गई नहीं थी ऊपर, इसमें अगर आप देखोगे तो Nifty स्ट्रॉन्गनेस और वीकनेस कैसे दिखती है कि जो Nifty है उसने, देख रहे हो आप, ये वाली कैंडल इसका कल का स्विंग पे पहुंची, उससे भी ऊपर पहुंची, जबकि इसने वापस से इस एरिया में फोर्टी फोर सेवेंटी, मतलब कल के लो को टेस्ट भी देखा तक नहीं, और इसने आपका कल के लो को भी ऊपर गया और काफ़ी ऊपर तक गई भी थी, ठीक है, एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है। अभी आते हैं बैंक Nifty पे और तीनों केस डिस्कस करते हैं क्या करना है, ठीक। सबसे पहले कहाँ से बार बार मार्केट लौट रही है, इस लेवल से फोर्टी थ्री सेवन ट्वेंटी।
फर्दर बुलिशनेस मेरे को इसके ऊपर ही देखनी कि इसके ऊपर जाएगा तभी मैं बुलिश की तरफ जाऊंगा। और कहाँ पे है अपना, यहाँ से अगर मैं मार्क करता हूँ तो ठीक है, ये एरिया अपना सप्लाई का एरिया है, this area is of supply area, ठीक है, यानी 750 और ये क्रॉस करेगा 765, तब मैं बाइंग के बारे में सोचूंगा, एक केस। दूसरा केस नहीं तो मुझे सेलिंग कहाँ पे, ये देख रहे हो, अब जब आपका रेजिस्टेंस, यही मैं लाइव ट्रेड वाली चीज़ बता रहा था आपको, जो आपकी सपोर्ट होती है वो, वो आपका रेजिस्टेंस बन जाती है। तो अगर आप देखोगे तो ये एरिया पे आपका सपोर्ट आ रहा था बार बार, कौन सा एरिया था, ये वाला, राइट, इस एरिया पे आपकी बार बार सपोर्ट ले रही थी, तो अभी आपका पहला रेजिस्टेंस का लेवल रुक गया। अगर मार्केट गैप डाउन खुलती है और इस लेवल के आसपास कोई नेगेटिव एक्शन मिलता है तब अपन लोग शॉर्ट के बारे में सोचेंगे, कौन सा, 650। इंपॉर्टेंट एरिया कौन सा है, 366 के पास आसपास कोई पॉजिटिव एक्शन मिलता है तब बाइंग के बारे में सोचेंगे, नहीं तो नेक्स्ट जो आपके छोटे टाइम फ्रेम पे सपोर्ट आ रही है वो समवेयर अराउंड 296, ओके, ये लेवल, ठीक है, इसका हाई और इसका लो यानी 250, यानी 44 250 या 360 के आसपास मुझे मिलेगा तब मैं बाइंग की साइड जाऊंगा, या फिर मेरा 720 क्रॉस करेगा तब बाइंग की साइड जाऊंगा। What if बहुत बड़ा गैप अप है गैप डाउन छोड़ देना है, अगर साइडवेज खुलती है तो भी यही लेवल्स काम करने वाले हैं, और अगर आपका गैप डाउन खुलती है तो भी सेम लेवल्स ही काम करने वाले हैं। बढ़िया वाली बुलिशनेस कब आएगी, 44,050 के ऊपर मार्केट जब भी, भी क्लोज होगा तभी बढ़िया वाली बुलिशनेस के बारे में सोचना है, उससे पहले बढ़िया वाली बुलिशनेस नहीं सोचनी है। Nifty पे आते हैं, ठीक है, अभी Nifty फॉलो अप करेगी या बैंक Nifty नहीं करेगी ये देखने वाली बात है, लेकिन Nifty ने भी आया कहाँ से लौट के, 19800 से, ठीक है, 850 वहीं से आया लौट के, जो इसकी बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हुआ करती थी, ठीक है। वन डे पे चार्ट पे आते हैं, ठीक है, देखो तसल्ली से समझने में ज़्यादा आसानी होती है ताकि आगे फर्दर हमें काम आता है। ये देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट ये रेजिस्टेंस हुआ करती थी, ठीक है, उसके बाद यहीं से लौटा है, तो इस, इसी रेजिस्टेंस से काफ़ी गिरा है, दिख रहा है आपको, है ना, इस रेजिस्टेंस से काफ़ी गिरा है, तो यही रेजिस्टेंस से लौटा है। फ्रेश तेजी अपने को 19,000 कौन सा लेवल आ रहा है, 850 के ऊपर क्लोजिंग पे, उसमें कौन सा आ रहा है 44,050, मतलब बड़ी वाली बुलिशनेस आपको तब वापस से रिज्यूम करनी है जब आपका इसके ऊपर चली जाए। जैसे हम लोग करते थे कि ये लेवल के ऊपर अपने को दोनों, पहले हम लोग बाय ऑन डिप्स की अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे थे इस लेवल के ऊपर, कौन सा था 19,330, अभी अपने को दोनों साइड की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, ठीक है। अगर खुदा ना खास्ता ये वाला लेवल टूटता है, कौन सा, जहाँ पे इसके बायर्स बैठे हैं, कौन सा लेवल आ रहा है ये 19685, ठीक है। अगर आपको ध्यान होगा तो यहीं पे हम लोगों ने स्विंग ट्रेड ओपन किया था 675 के एसएल से, तो अगर ये टूटता है वापस से ये एरिया, तो आपके पास फिर गैप ये वाला और ये वाला एरिया है, 550 तक का लेवल आपके पास खुलते हुए दिख रहे हैं अगर 680 तक टूट रहा है, ठीक है। मतलब 550 तो ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ही है, ठीक है। तो मुझे बाय कहाँ करना है इस केस में, ठीक है, Nifty के अंदर अगर बाय, अब मैं Nifty में उतना इंटरेस्टेड नहीं हूँ बिकॉज अगर Nifty ने 680 तोड़ दिया, किसी तरह डिफेंड नहीं कर पाई तो दिक्कत वाली बात है। 550 का लेवल के बाद ये कोई खास इसकी सपोर्ट एरिया नहीं है ये वाला, ठीक है, फिर, फिर आपको थोड़ा सा पेन देखने को मिलेगा, ठीक।
तीन केसेस होंगे, क्या केसेस तीन होंगे? गैप अप, ठीक है, क्या सा गैप अप, साइडवेज और गैप डाउन। अगर गैप डाउन खुलेगा तो मैं वेट क्या करूंगा, मैं वेट करूंगा कि मार्केट इस एरिया के रेजिस्टेंस पे आए, हिट करे एंड then मुझे सेल के बारे में मिले, अगर मार्केट गैप डाउन खुलती है, ठीक है। अगर मार्केट गैप अप खुलती है और इस लेवल के ऊपर खुलती है तब मैं शॉर्ट कवरिंग को प्लान करूंगा। जो भी शॉर्ट्स करके बैठे हुए हैं ना आज के दिन, ठीक है, ये दिख रहा है, वो आपके पैनिक होना करेंगे। तो कौन सा वो लेवल आ रहा है, 19775, फिर वो कहाँ तक लेके जाएगा, 850 तक, है ना। 850 आपकी अगेन स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, यानी सेलर्स का एरिया कौन सा आ रहा है, 850 के आसपास, और बायर्स का एरिया कौन सा आ रहा है, 550, या फिर अगर इस एरिया में कोई पॉजिटिव एक्शन मिलता है तो 650 के आसपास तभी, नहीं तो 675 के नीचे फिर थोड़ी सी इसमें भी पेन दिखेगा। अगर दिखता है तो कम क्वांटिटी इस एरिया में, मैं कम क्वांटिटी में, फुल क्वांटिटी नहीं जाऊंगा, याद रखना इस एरिया में, क्योंकि यहाँ पे कोई खास आपकी सपोर्ट है नहीं, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपकी सपोर्ट आ रही है 550 या 580 और 600 के आसपास ही, ठीक है। हाँ, 625 आपको याद होगा लेवल, तो वो आपका six twenty five, six twenty five, six twenty five, ये अभी लेवल्स मेरे को याद हैं इसलिए मैं आपको मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट एरिया होता था, ओके। अब मैं इतना नेगेटिव बाइसनेस क्यों जा रही है मेरी, उसका एक सिंपल सा रीज़न है। अच्छा हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, चलो दिखा देता हूँ, मैं बता क्या रहा हूँ, दिखाई देता हूँ आपको कि अगर मैं बात करता हूँ इसकी, यहाँ से यूएस मार्केट कितना चल रहा है, यूएस थर्टी आपका, यूएस थर्टी, ठीक है, ये आपका, अच्छा नीचे आ गया ये भी अभी, वरना ये ऊपर था अल्लाह था, thirty five zero nine five तक गया था, वहाँ से सौ पॉइंट नीचे आ गया। तो ये भी बुलिश है, मतलब ग्लोबल मार्केट अगर आप देखोगे तो ग्लोबल मार्केट के अंदर यूएस का ही मार्केट फॉलो करते हैं, है ना, पूरा, तो ये अच्छा वाला ब्रेकआउट है इसका, मतलब इसका बहुत प्यारा ये डब्लू पैटर्न का इसका ब्रेकआउट है। इस जगह पे इसने होल्ड किया एंड then इसने आपका ब्रेकआउट दिया। अभी ये यहीं पे सेम रेजिस्टेंस पे फेस कर रहा है पैंतीस हज़ार की। अगर आप इंट्राडे में देखोगे तो पैंतीस हज़ार पे ही इसने कितना रेजिस्टेंस लिया, मैं भी दिखाता हूँ आपको। सब क्यों दिखा रहे हैं, चार्ट की प्रैक्टिस हो जाती है इससे, है ना। ये देखो यहाँ से पैंतीस हज़ार का लेवल तकरीबन मैं यहाँ मार्क करता हूँ तो ये आपका दिख रहा है, बार बार इसी एरिया के आसपास आपका ये दिख रहा है। एक सेकेंड, अब देखिएगा, ठीक है, बार बार ये थर्टी फाइव थाउजेंड इसी एरिया में, कौन सा एरिया रहा है, नाइन एट्टी से लेके थर्टी फाइव, बीस पॉइंट का जो ये एरिया है, इसी एरिया में बार बार रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। अब इसने वापस से नीचे आ गया, तो अपना डेटा तो वैसे नेगेटिव था, मुझे नहीं पता था अभी ये है। मैंने लास्ट जब शाम को छः बजे के आसपास देखा था मार्केट में यूएस आपका ऊपर था। अब आते हैं अपना वापस से ऑप्शन चेन पे, ठीक है, और ऑप्शंस का थोड़ा सा डेटा देख लेते हैं कि ऑप्शंस का डेटा आपका क्या कह रहा है।
Nifty की अगर मैं बात करता हूँ तो Nifty में क्या दिख रहा है आपको? ओके, ये वाले पुट्स आपके ट्रैप्ड है, ठीक है। मैंने हमेशा एक चीज़ बताया आपको, कभी भी बड़ा प्लेयर ट्रैप होके नहीं जाता है, ठीक है। छोटा प्लेयर ही मतलब रिटेल ट्रेडर ही ट्रैप होकर जाता है। तो इसमें मतलब मेरे को पहले वीकनेस का साइन पुट्स आपके अंदर ट्रैप की गई है। दूसरा 19800 आपकी कितनी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है ये आपको अब यहाँ से दिख रहा होगा, करेक्ट। तीसरी चीज़ क्या है आपका 19700 आपका आ, कोई खास आपकी यहाँ पे पुट राइटिंग दिख रही है। आते हैं वापस से इस एरिया में, दिन में तो पुट राइटर्स थे, याद रखना मैं क्या बोल रहा हूँ, दिन में यहाँ पे पुट राइटर्स थे, लेकिन ये पुट राइटर्स भाग गए और कॉल राइटर्स आपके अमाउंट ज़्यादा है, इसलिए डेटा भी आपका नेगेटिव की साइड ही बना हुआ है, ठीक है। Then आते हैं अपन लोग बैंक Nifty पे। बैंक Nifty का तो ऑब्वियसली वीक ही दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा है ये वाले पुट्स आपके ट्रैप होके गए हैं, ठीक। Then आपका यहाँ पे कॉल्स अच्छी क्वांटिटी में है, पुट्स उतना सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो डेटा इसका भी आपका बेरिश ही सजेस्ट कर रहा है। तो मेरे को सीधी सी बात है, मैं बाय करूँगा 19,775 के ऊपर पहला जगह, और दूसरा कोई सपोर्ट पे, सपोर्ट कहाँ पे आ रही है 19,550 के आसपास, इसके बीच में बाइंग का साइड रहूँगा। अगर मुझे बैंक Nifty में जाना है बाइंग की साइड तो मैं जाऊँगा 43,780 के ऊपर ही, या फिर मुझे जाना होगा तो 43,250 के आसपास, ठीक है, इसके एरिया में। वरना मैं थोड़ा सा बाइंग को अवॉइड करूँगा because data week है। हो सकता है कल मार्केट से रिवर्सल आ जाए अगेन, तो लेकिन मैं अपने लेवल्स पे ही स्टिक रहने वाला हूँ, क्योंकि रीज़न क्या है, आपने डेटा देखा वो नेगेटिव है और आपका प्राइस एक्शन भी बैंक Nifty का अगर आप देखोगे तो यहाँ पे नेगेटिव की साइड ही आपका दिख रहा है, है ना। कैसे दिख रहा है नेगेटिव की साइड, ये आ गया, ठीक है, इस कैंडल का सीधा। अगर ना ये क्लोजिंग ऊपर दी जाती, मान लो आज गैप डाउन हुआ, चलो ठीक है, आरबीआई की न्यूज़ डाइजेस्ट हो जाती, उसके बाद क्लोजिंग अगर ये ऊपर देती ना तो समझ लेते कि हम ये न्यूज़ डाइजेस्ट हो गई। लेकिन अभी आप देखोगे आईसीआईसीआई बैंक में और दिखा दूँ आपको थोड़ा सा, ठीक है, ये देखो स्ट्रक्चर आईसीआईसीआई बैंक का, ठीक है, आज कोशिश किया और इसने एक ब्रेकडाउन दे दिया। अब आईसीआईसीआई का नेक्स्ट लेवल क्या है 932 के ऊपर। एसबीआई का दिखा देता हूँ चार्ट में आपको, ठीक है, एसबीआई का स्ट्रक्चर आप देखोगे तो अगेन इसमें भी डे लो पे जाके बंद हुआ, यहाँ से धीरे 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 गिरा और ग्रेविटी ने अपना काम दिखा दिया। केवल एक बैंक है जो Nifty बैंक को बचा रहा है, वो आ रहा है आपका ये वाला HDFC bank, जो कोलैप्स नहीं कर रहा है, जो सिर्फ Nifty बैंक को बचा के रखा हुआ है, वरना Nifty बैंक दिक्कत कर देगी। नेक्स्ट आते हैं एक्सिस बैंक पे, ठीक है, एक्सिस बैंक का भी सेम हाल है, दिख रहा है ऊपर गया। अच्छा ये तो 3 पॉइंट आपको बताया वो वे 3.3 है, है ना, 3 पॉइंट से आपका लौटा था और एक्सिस बैंक अच्छा खासा आपका दिखा। Last but not least Kotak bank, है ना, कोटक बैंक भी यहाँ पे देख लोगे तो सप्लाई एरिया से ही आपका बार बार लौट रहा है, ठीक है। तो मेरे को कोई बैंक में बुलिशनेस नहीं सिवाय H D F C bank के। H D F C bank यानी बचाने का काम कर रहा है, ओके। तो बैंक Nifty भी है और फिन Nifty आपका इसमें भी कॉल्स ही बैठी, पुट राइटर्स यहाँ से भागे हैं, कहाँ से भागे हैं, 19500 से, ठीक है। तो आपको डेटा आपका बेयरिश साइड पे ही है। अगर वही बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाएगा तो फिर मैं अगेन उसमें थोड़ा सा इंटरेस्टेड नहीं, कोई रिवर्सल को प्लान करूँगा, क्योंकि यहाँ से आपका काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन, सॉरी इसमें आप अगर बैंक Nifty में देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको वो हो रहा है, आ, मतलब नीचे आए तो तीन दिन की सेलिंग में कभी भी रिवर्सल को प्लान करेंगे, एक बार रिवर्सल आ जाएगा फिर देखेंगे, ठीक है। मतलब बाइंग की साइड अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो अगेन बाइंग की साइड को प्रेफर करेंगे, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आनी लाजमी है, है ना, ओके। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, थोड़ा सा टाइम लग गया लेकिन अच्छा था, पूरा चार्ट्स वगैरह हम लोगों ने अच्छे से देखे, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.